नमस्कार दर्शकों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मज़े में होंगे। दर्शकों, आज का जो हमारा वीडियो है वो आपके लिए आवश्यक और महत्वपूर्ण होने वाला है। आज हम लोग बात करने वाले हैं कि अगर आप सपने में ये देखते हैं कि कोई भालू है जो कि आपके पीछे दौड़ रहा है, जो कि आपको कुछ हानि पहुंचाना चाह रहा है, जो कि आपका पीछा कर रहा है, यानी कि अगर सपने में भालू आपके पीछे लग गया है तो इस सपने का क्या अर्थ है, इस सपने को देखने के बाद आपके जीवन में क्या परिवर्तन होगा, क्या कोई परेशानी आने वाली है या फिर कोई फ़ायदा होने वाला है या फिर क्या होने वाला है। अगर आप ये जानना चाहते हैं तो वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना चाहिए, परंतु उससे पहले आपको वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना है और वीडियो के नीचे में अपना नाम कमेंट कर देना है। उसके बाद वीडियो को बड़े ही ध्यान से सुनना है। तो आइए अब हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं। मित्रों, अगर आप सपने में ये देखते हैं कि भालू आपका पीछा कर रहा है तो ये सपना आपके लिए बहुत ज़्यादा अशुभ यानी कि बुरा है। इस सपने को देखने के बाद आपके जीवन में परेशानियां अवश्य आने वाली है। भाग्य का साथ बहुत कम मिलेगा, ना के बराबर मिलेगा और परेशानियां जो है वो बढ़ चढ़कर आपके जीवन में एंट्री करने वाली है। सबसे पहली समस्या क्या होगी कि इस सपने के बाद आपके स्वास्थ्य के मामलों में आपको परेशानी का सामना बहुत ज़्यादा करना होगा। कोई बड़ी बीमारी होगी जो कि आपको परेशान बहुत ज़्यादा करने वाला है, यानी कि स्वास्थ्य के मामलों में समय का साथ नहीं मिलेगा और इस सपने के बाद आपका सेहत, आपका स्वास्थ्य बिगड़ जाएगा, जो कि आपके लिए परेशानी का एक मुख्य कारण बनने वाला है। आप में से जो भी लोग कारोबारी होंगे, खुद का कारोबार करते होंगे, तो इस सपने के बाद कारोबार के क्षेत्र में भी आपको समस्या का सामना करना होगा। कारोबार के क्षेत्र में जो भी ग्राहक आएंगे उनके साथ में आपका संबंध बिगड़ सकता है, तो जहाँ तक संभव हो अपने संबंध को अच्छा बनाने का प्रयास आपको करना चाहिए। या फिर आपके घर परिवार में भी, आपके मित्र मंडली में, आपके संपर्क में जो आपके करीबी लोग होंगे, जिनसे आपका संबंध बहुत मधुर और मजबूत होगा, उनके साथ भी आपका संबंध खराब हो सकता है। इसकी संभावना बहुत ज़्यादा रहेगी। तो जहाँ तक पॉसिबल हो अपने संबंध को मजबूत करने का प्रयास आपको हर हाल में करना चाहिए। मित्रों, आप में से जो भी लोग सामाजिक कार्य करता है, सामाजिक काम करते हैं, अपने समाज में लोगों की सहायता करते हैं, लोगों की सेवा करते हैं, तो इस सपने के बाद हो सकता है कि आपके समाज में आपके मान सम्मान में कुछ कमी आ जाए, आपके समाज के लोग आपकी सेवा को न समझें और आपके सामाजिक जीवन में आपको परेशानी का सामना करना पड़े, आप पर कोई कलंक लग जाए, आप पर कोई लांछन लग जाए, जो कि आपके सामाजिक जीवन को बहुत ज़्यादा नुकसान करेगा। इसकी संभावना बहुत ज़्यादा रहेगी। तो इन बातों पर भी आपको ध्यान देना चाहिए। आप में से जो भी लोग विद्यार्थी हैं, पढ़ाई करते हैं, तो इस सपने के बाद पढ़ाई के क्षेत्र में भी आपकी एकाग्रता भंग हो जाएगी। पढ़ाई में आपका मन बहुत कम लगेगा।
आपकी जो मित्र मंडली होगी पढ़ाई लिखाई में, तो मित्र मंडली भी आपकी अच्छी नहीं होगी, इसकी संभावना बहुत ज़्यादा रहेगी। तो जहाँ तक पॉसिबल हो इन बातों पर ध्यान दें ताकि आपको परेशानी का सामना कम करना पड़े और आपके जीवन में खुशियाँ ही खुशियाँ हो, परेशानियाँ न के बराबर हो, इस पर ध्यान देना है। दोस्तों, इस सपने के अर्थ को जानने के बाद हो सकता है आप थोड़े परेशान हो गए होंगे, तो परेशान नहीं होना है। इस सपने का एक उपाय है, उस उपाय को अगर कीजिएगा तो फ़ायदे में रहिएगा और समस्या नहीं आएगी। फ़ायदा क्या है कि इस सपना को देखने के बाद अगले दिन आपको महादेव की पूजा करनी है या फिर इसके अलावा आपको हनुमान जी की पूजा करनी है। अगर आप ये उपाय करते हैं तो फ़ायदे में रहिएगा और परेशानी या तो नहीं आएगी या फिर बहुत कम आएगी, इसकी संभावना बहुत ज़्यादा रहेगी। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सारी बातें स्पष्ट हो चुकी होगी। अगर आपके मन में कोई प्रश्न, कोई सवाल हो तो कमेंट कीजिएगा, आपकी सहायता अवश्य की जाएगी। वैसे मुझे उम्मीद है अब तक आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा, ASTRO MANDIR को सब्सक्राइब कर दिया होगा और वीडियो को आपको हर जगह शेयर भी कर देना है। तो हम लोग मिलते हैं एक नए वीडियो में। धन्यवाद।